पुलिस को पता चला कि वहाँ पर काफी लड़के जो है ब्रेंड वार लगा कर इकठा हुए हैं बड़ी ओमती में जूले लाल मंदिर रोड पर आधी रात 20 सड़क बर्थडे पार्टी मनाने के दोरान हुड़ दंक करने वाले यूगों को पुलिस ने अच्छा सबक सिखाया आधी रात आतिस वाधी और बाइक से सोर मचा रहे है यूगों को पुलिस के चलते बाइक छोण कर भागना पड़ा पुलिस ने मोके से 40 बाइक जब्त किये हैं सभी में प्रतिबंधात्मक और MB Act की कारवाई की जा रही है उम्ति टी आई SPS बगेल ने बताया कि बुद्धवार देर रात 12 बज़े के लगभग बड़ी संख्या में यूवग बाइक से तेज रपतार में घंटा घर से निकलते हुए सोर सुनाई पड़ा सभी यूबक यहां से जूले लाग मंदिर पहुँचे और वहां बीच सड़क पर मेड रखके बर्त्रे के काटने की तयारी कर रहे थे आधी रात बिना अन्वती सभी यूबक आतिस बाजी कर रहे थे सोर मचाने से आसपास के लोग परिसान हो रहे थे सूचना पर मैं टीम के साथ मोके पर पहुचा वहां सतर से असी यूबक बेज सड़क हुर्दंग मचा रहे थे ये परिसो दिनांग तेविस तीन दो हज़ार बाइविस को ठाना उम्ती की पुलिस टीम छेतर ब्रहाण में थी तभी ओम्ती चोग के पास पुलिस को पता चला कि वहां पर काफी लड़के जो है ब्रीण भाड लगा कर एकठा हुए हैं मौके पर पुलिस पहुची तो वहां लगभग कम से कम 50-60-70 लड़के जो है तो गठा थे भीण लगा के और बहुत सारी गाड़ियां खड़ी थी लड़के मौके से भाग गए और अत्यदिक भीण होने से सभी गाड़ियों को थाना उम्ती लाया गया और विदिसंगत कारवाही जिन भी गाड़ियों की डाकुमेंट्स नहीं है उनको मोटर वीकलेट के सभी तहट चालान किया जा रहा है और अननि पर भी दिसंगत कारवाही करके लड़के मैक्जिमम जो है तो जबलपुर के ही हैं जबलपुर शहर के ही हैं ऑपना डौकुमेंट्स ला रहे és her कि चलानी कारवाही चरत जो ब्यक्ति अपना डाकॉमेंट्स परवाइट कर रहे हैं पुलिस को और पुलिस को यह समझ में आ रहा है कि बैदानिक काग जात हैं तो उनको चालान करके और गाडियां उनको सफुर्थ की आगे लगबग कितनी गाडियां अभी थाने में लगबग 40 गाडियां अभी थाने में नहीं हैं नहीं नहीं कुछ गाडियां चालान करके छोण देगे हैं वह गाडियां थाने में लगबग के साथ पुलिस को देख सभी यूवक मौके पर बाइक छोण कर भाग निकले मौके से 40 बाइक जबत कर उंती थाने में खड़ी गराई गई है प्रारंबीक पूचताच में पता चला कि वहां अजहर अबरार दादा नाम के यूवक का जर्म दिन मनाया जा रहा था सभी की खिला प्रतिबंधात्वा कारवाई और एमबी एक्ट का प्रेक्टर दर्ज किया जा रहा है व्यूरे डिपोर्ट दाखबरदान न्यूज